आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं heart के लिए किए जाने वाले stress test के बारे में। Stress test heart की एक्टिविटीज़ को जानने के लिए किया जाता है अंडर फिजिकल वर्कआउट। एक्चुअली क्या होता है कि जब हम physical activity या फिर एक्सरसाइज करते हैं तो जो heart हमारा है, हृदय है जो हमारा, उसका जो ब्लड फ्लो होता है वो और ज़्यादा फास्ट हो जाता है और ज़्यादा बढ़ जाता है। जो पंप करता है ब्लड को heart में, उसकी एक्टिविटी बढ़ जाती है। तो उसको टेस्ट करने के लिए कि एक्सरसाइज के दौरान या फिर अंडर stress हमारा heart, हमारा हृदय कैसे काम कर रहा है, ये टेस्ट किया जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी टेस्ट के बारे में डिटेल से बात करेंगे कि इस टेस्ट को क्यों किया जाता है, इस टेस्ट को करने से हमें क्या-क्या समझ आता है heart के बारे में और बाकी डिटेल्स के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि मैंने बताया, stress test, ये जो टेस्ट है ये heart की मॉनिटरिंग के लिए किया जाता है। इसको stress test भी कहते हैं, treadmill test भी कहते हैं। और इसमें क्या किया जाता है कि जो ट्रेडमिल होता है उस पे चला जाता है और उस या फिर जो आपने देखा होगा जो साइकिल होती है एक्सरसाइज के लिए जो यूज़ की जाती है, जो स्टेशनरी बाइक होती है, साइकिल होती है जो खड़ी रहती है, उस पर पेडलिंग की जाती है, है ना, वो साइकिल या फिर जो ट्रेडमिल होता है एक्सरसाइज के लिए जो यूज़ किया जाता है, इन दोनों को यूज़ करके heart की मॉनिटरिंग की जाती है। पहले नॉर्मल उसकी वाइटल्स देखे जाते हैं और उसके बाद ये जो एक्सरसाइज करवाई जाती है उसके दौरान उसमें क्या चेंजेस आ रहे हैं इसको देखा जाता है, इसको मॉनिटर किया जाता है। तो ये टेस्ट करने से हमें क्या जानकारी प्राप्त होती है और ये टेस्ट क्यों किया जाता है? इस टेस्ट को करने से एक तो पूरी heart के बारे में हमें पता चलता है कि उसका ब्लड फ्लो कैसा है, उसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। उसके अलावा अगर पहले से जानते हैं कि कोई heart की दिक्कत है तो उसका सिवियरिटी क्या है, उसमें क्या बेनिफिट हो रहा है, जो दवाइयाँ चल रही हैं वो कैसे काम कर रही हैं, ये सारी चीज़ें भी इस टेस्ट के द्वारा मॉनिटर की जाती हैं। अब जानते हैं कि ये टेस्ट क्यों किया जाता है। ये जो टेस्ट है इससे अगर आपके डॉक्टर देखते हैं कि उनको लगता है कि heart से रिलेटेड आप में कोई ऐसे साइंस एंड सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं, जैसे कि चेस्ट पेन है या फिर बार बार सांस फूल रहा है, पैल्पिटेशन होता है, या फिर इस तरह की कोई दिक्कत हो रही है जो कि कहीं ना कहीं इंडिकेट कर रही है कि heart से रिलेटेड कोई दिक्कत हो सकती है, कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ हो सकती है, इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम है उसको चेक करने के लिए ये टेस्ट करवाया जाता है। उसके अलावा अगर कोई सर्जरी करनी है heart की, उसके पहले heart की कंडीशन के बारे में मॉनिटरिंग की जाती है तो भी ये टेस्ट करवाने की सलाह दी जाती है। heart की जो ब्लड फ्लो है वो कैसा है, वो किस तरह से अंडर stress बढ़ रहा है या ड्रॉप हो रहा है, वो जानने के लिए टेस्ट करवाया जाता है। heart की रिदम कैसी है वो जानने के लिए किया जाता है। और साथ ही साथ एक सेफ एक्सरसाइज प्लान करने के लिए भी ये टेस्ट करवाया जाता है और उसके अलावा इसको रूटीन हेल्थ इन्वेस्टिगेशन के तौर पे भी करवाया जाता है। इसके अलावा जो मेडिकेशंस आपकी चल रही हैं पहले से heart डिजीज़ के लिए, उसको मॉनिटर करने के लिए भी कि वो कैसे काम कर रहे हैं जानने के लिए भी टेस्ट करवाया जाता है। अब जानते हैं कि क्या इस टेस्ट को करवाने के पहले कुछ खास सावधानियां बरतनी होती हैं। तो जी हाँ, कई सारी सावधानियां जो इस टेस्ट को करवाने के पहले हमें बरतनी होती हैं, जैसे कि चार घंटे, करीब चार घंटे पहले आपको आपके जो डॉक्टर हैं वो कह सकते हैं कि कुछ समय के लिए, जैसे कि चार घंटे पहले से आप कुछ भी खाना पीना आप बंद कर दीजिए और उसके अलावा स्मोकिंग अवॉइड करना होता है। साथ ही साथ कोशिश करनी चाहिए कि बारह घंटे टेस्ट करवाने के बारह घंटे के अंदर आपको कैफ़ीन का कोई भी प्रोडक्ट नहीं लेना है, ना खाना है ना पीना है, ऐसा कोई भी प्रोडक्ट। उसके अलावा अगर आप इन्हेलर यूज़ करते हैं तो उसको ज़रूर आप साथ में रखें। अगर आप एज़मा के मरीज़ हैं और इन्हेलर यूज़ करते हैं तो ज़रूर साथ में रखें। साथ ही साथ अगर आप कोई दवाई ले रहे हैं, कोई भी दवाई है, चाहे वो ओवर द काउंटर मेडिसिन है या फिर कुछ आपकी heart से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए दवाई ले रहे हैं या फिर कोई भी दवाई है, वो अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। हो सकता है उसमें से कुछ दवाइयाँ आपको डॉक्टर कुछ समय के लिए बंद करने के लिए भी कह सकते हैं। साथ ही साथ कोशिश करें कि कंफर्टेबल कपड़े पहन के जाएं और वॉकिंग शूज़ हो तो बहुत अच्छी बात है। तो अब जानते हैं कि टेस्ट कैसे करवाया जाता है। तो टेस्ट शुरू करने के पहले जो आपके वाइटल्स हैं, जैसे कि बीपी है, आपका रिदम है, ये सारी चीज़ें मॉनिटर कर ली जाती हैं। इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को भी पहले ही मॉनिटर कर लिया जाता है। उसके लिए क्या किया जाता है कि आपको ट्रेडमिल पे खड़ा किया जाता है और कुछ स्टिकी प्लास्टिक के गोल गोल पॉइंट्स होते हैं, उनको आपके चेस्ट से चिपकाया जाता है और उसको जो सेंसर होता है वो मॉनिटर से कनेक्ट किया जाता है। साथ ही साथ कफ के द्वारा आपका बीपी भी मॉनिटर किया जाता है और ये सारी मॉनिटरिंग कंटिन्यूसली चलती रहती है। ट्रेडमिल पे खड़े होने के बाद धीरे धीरे आपका जो वॉकिंग है वो धीरे धीरे स्टार्ट करवाया जाता है और जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हैं ग्रेजुअली इसका जो डिफ़िकल्टी लेवल है उसको बढ़ाया जाता है। आपको थोड़ा heart पे आपके प्रेशर डाला जाता है, क्योंकि इस टेस्ट के दौरान चेक ही यही करना है कि अंडर stress या फिर अंडर एक्सरसाइज आपका heart कैसे एक्ट कर रहा है, वो ब्लड फ्लो में क्या डिफरेंसेस आ रहे हैं और बाकी वाइटल्स में क्या डिफरेंसेस आ रहे हैं। तो ये कंटिन्यूसली मॉनिटरिंग आपकी होती रहेगी। ग्रेजुअली उसका जो डिफ़िकल्टी का लेवल है बढ़ाया जाता है और साथ ही साथ जो आपके डॉक्टर हैं, आपके टेक्नीशियन हैं, ये आपको एडवाइस करते हैं कि इस टेस्ट के दौरान अगर आपको किसी भी तरह की डिफ़िकल्टी महसूस होती है तो तुरंत आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। अगर आपको इस टेस्ट के दौरान बीच में कहीं भी लगता है कि आपके चेस्ट में या छाती में या फिर आपके बाजू में कोई तकलीफ़ हो रही है, कोई डिस्कम्फर्ट हो रहा है, साथ ही साथ अगर आपकी सांस फूलने लग रही है, आपको घबराहट हो रही है, आपको धुंधलापन नज़र आ रहा है या फिर इस तरह की कोई भी दिक्कत हो रही है, आप तुरंत अपने डॉक्टर को इन्फॉर्म करें। इस टेस्ट के दौरान करीब सात से बारह मिनट का समय लगता है। एक्चुअली क्या होता है कि इस टेस्ट को एक जो स्पेसिफिक एक टारगेट गोल होता है वहाँ तक आपको एक्सरसाइज करवाया जाता है और देखा जाता है कि उसके दौरान आपके heart की क्या एक्टिविटी है। और ये बहुत नॉर्मल है कि हो सकता है इस टेस्ट के दौरान आपकी जो बीपी है वो थोड़ा सा फ्लक्चुएट करे, थोड़ा सा आपके heart जो रिदम है उसमें थोड़ा सा चेंज आए, पसीना बहुत हो, आप थोड़ा सा थक जाएं, सांस फूलने लगे, ये बहुत ही नॉर्मल है। तो जब ये टेस्ट ख़त्म हो जाता है उसके बाद आपको थोड़े देर कुछ सेकंड्स के लिए बिल्कुल स्टिल रहने के लिए कहा जाता है। उसके बाद जो सेंसर्स आप में लगाए गए थे उनको लगाए लगाए ही थोड़ा सा लेट जाने के लिए भी कहा जाता है और उसके दौरान भी मॉनिटरिंग कंटिन्यूस रखते हैं ताकि ये देख पाएँ कि आपकी जो physical activity के दौरान आपके heart में जो एक्टिविटीज़ में चेंजेस आए थे और आपके उसको जो एक्टिविटी है physical activity को ख़त्म करने के बाद, उस एक्सरसाइज को ख़त्म करने के बाद जब बैक टू नॉर्मल आपका heart आ रहा है तो वो कैसे एक्ट कर रहा है, कि वो जो प्रोसीजर है क्या वो नॉर्मल है या नहीं है, या फिर उसमें कुछ उनको इरेगुलरिटी या फिर एबनॉर्मलिटी नज़र आ रही है। तो इस तरह से उसको मॉनिटर किया जाता है। उसके बाद जब ये पूरा टेस्ट ख़त्म हो जाता है तो सारे सेंसर्स आपसे हटा दिए जाते हैं, आप अपने नॉर्मल पोजीशन में आ जाते हैं और उसके बाद जो भी रिज़ल्ट आया है डॉक्टर उसको मॉनिटर करते हैं अच्छे से और उस रिज़ल्ट के हिसाब से ही फिर आपको आपके डॉक्टर एडवाइस करते हैं कि फ़र्दर किसी और ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, या फिर अगर वो देखते हैं कि रिज़ल्ट बिल्कुल नॉर्मल है, कोई दिक्कत नहीं है, तो फिर आगे कोई और टेस्ट करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, कोई और मेडिकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वो टेस्ट के हिसाब से आपके डॉक्टर डिसाइड करते हैं। तो मैंने अपनी इस वीडियो में आपसे जो जानकारियाँ शेयर की, stress test जो कि heart के लिए किया जाता है, heart की सेहत को जानने के लिए किया जाता है, मुझे उम्मीद है कि उससे आपको ज़रूर मदद मिली होगी। और इसके अलावा भी अगर आप कोई और क्वेश्चन पूछना चाहते हैं या फिर कोई सुझाव देना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।